मुख्या मंत्री जी आपने बीजेपी के हेलिकोप्टर खाली लोटाएं वो कौन सी जादूगरी थी इस्तान की विदान समय में इमामदारी का बीज खतम हो रहा है और हमारे गैलों साथ बोलते हैं मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए गोल तेरे साथ क्या सलूग किया जाए चंद संगर्स यात्रा के कारे करम में 130 किलोमिटर की लंबी तप्ती दूप में यात्रा करके आए हिंदूस्तान के युवार हदै समराट 36 कौम की आवाज हमारे लाडले सचिन पाइलेट साथ मंच पर विराजमान हमारे मंत्रि मंदल के साथी है माराम जी हमारे विदान सबा के साथी विधायगर्ड समानीत मंच आज का ये कार्यकरम पाइलेट साथ पिछले 25-30 साल के अंदर मिटिंग ये हमने सभाए भोग देखी है ऐसा जजबा ऐसा जोस मैंने आज पहली बार देखा है मैं बताना चाहरा हूँ हिंदूस्तान हिंदूस्तान के लेताओं को जो लोग हमारी राजस्तान सरकार का अलाइमेंट खराब हो गया है जारीवाल जी बोलते हैं कि हमारे मुख्य मंद्री ने अच्छा अच्छू को पानी पिला दिया जारीवाल जी राजस्तान की प्यासी जनता को पानी पिला हमारी राजस्तान की जनता माई जून में प्यासी है इसको पानी पिला आपके ओपिस में से कोई भी फायल बश्टाचार के बिला नहीं लिकलती आपके ओपिस में से हमारे मुख्य मंद्री जी ने मुख्य मंद्री जी ने पूछा मुख्य मंद्री जी ने पूछा सिख्य मंद्री डोटा सराजी थे सिख्य को का समयलन था और पूछा की ट्रांसपर बिना पैसे होते के बलब नहीं होते मास्ट्रों के ट्रांसपर पैसे बिना नहीं होते बरत सिंग जी कुंदनपुर तीन साल से विधान सवा में नहीं आ रहे चिथी पर चिथी लग रहे है राजस्तान की विधान समय में इमामद्री का बीच खतम हो रहा है बरत सिंग जी चिला रहे है धारिवाल जी ने परष्टा चार किया परमोजेन भाया खा गया भाया ने भाया खूब खाया एक तो पुरा गाम खा गया सुनने वाले नहीं हैं मुख्यमंद्र जी कह रहे हैं मुख्यमंत्री जी कह रहे हैं कि मैं दस दस बीस बीस करोड रूपर लोटाऊंगा मुख्यमंत्री जी आपके और वसुंद्रा जी के साथ साथ ही कोरोना होता कोरोना मुख्यमंत्री जी के कोरणा तो उसी टाइम में वह सुनर जेह को करो न यह मुली जुली सरकार यह मिली जुली सरकार मुख्यमंत्री जी आपने बीजेपि के हेलिकोप्टर खाली लोट आए वह कौन सी जादूगरी थी यह उनका मेरे पास इसाब और सबूत है और मेरे पास सबूत है बाजबा के विदाइकों को खरीदने का पैसे का करोड़ पर रुपे का सबूत है इस राजे दर्गुटा का पास किस राजस्तान के राजस्तान के इमांदार मुख्यमंत्री अरे किस-किस बाजबा के विधाई को क्या-क्या पैसे दिये मुझे पता है मेरे पास सबूत है उनको भी पैसा लोता हो अब हेमराम जी जैसे पाउग तो मना अदमी पर दाग उठाते हो मैं कहता हूँ बराज सिंग जी का है हेमराम जी का है अरे इस आदमी पर सो सो करोड रुपे की जमीन पचीस-पचीस करोड रुपे लगा के और मैं कहता हूँ पाइलेट साब राजस्तान में कहीं भी चले दोड़ा लाखों की संके में लोज़वान खड़ा है और हमारे गैलो साब बोलते हैं मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए बोल तेरे साथ क्या सलू किया जाए गैलो साब 21 पर आ गए थे 21 पर इपाइलेट साब ने आपको सोपर पुचा के मुख्य मंत्री बनाया राजस्तान की 200 विदान सबाओं में जाके एक एक नोज़वान का पिस्वास लिया और इमान लेके आपको मुख्य मंत्री बनाया उसके बाद में गैलो साब ने तो विपक्स पाइलेट साब को इमान रखा है उद के साथ है और हमारी सरकार का अलाइमेंट खराब हो गया है उश्मारी सरकार ने बश्टाचार के सारे रिकोर्ट तोड़ दिये है जंता का एक मात्र आसागी कीरण आप हो इस राजस्तान के नोज़वाण के लिए लड़ाई लड़ाई हो बचाऊ इस को इस नोज़वाण के सब्नों को बचाऊ यह 33 कौम का नोजवान आपकी तरफ देख रहा है और मैं कहता हूँ आप हमारे नेता हो जो भी फैसला करेगा वो मनजूर है लेकिन मैं कहता हूँ फैसला वो करना 2023 का फैसला यह जनता यह नोजवान करेगा आपके सो बीस गंदे गेल्दी में तंपर लाग हुँ लोग आ जाते हैं जगे कम पड़ गई जन्ता पाइलेट्स आपको सुनना चाती है लेकिन मैं तो एक ही बात कह देता हूँ हमारी सरकार करन्याटक की सरकार का जो 40% बस्ताचार का मामिला था उससे भार जा रही है हमारी सरकार बस्ताचार के सारे रिकोर्ड तोड़ दी हमने हमारा अलाइमेंट खराब है पाइलेट्स आप ठीक करो दारिवाल का अलाइमेंट खराब है उसको भी ठीक करो आर यो बुड़ो ओ बुड़ो बावलो गो बावलो गो जा हिंजे भारत